लास्ट सेशन में हम लोगों ने पेपर नंबर वन के जो फिजिकल वाला पार्ट है, physicalgeography वाला पार्ट है, इस physicalgeography वाले पार्ट के जो Syllabus है, जो क्वेश्चंस हैं, जो चेंजिंग पैटर्न है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एरिया हो सकते हैं 2024 के एग्जामिनेशन वाले पार्ट के लिए, ये हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया था। अब हम लोग ज़रा देख लेते हैं जो Human Geography वाला पार्ट है, इस Human Geography वाले पार्ट पे अब upsc का कहाँ फोकस हो रहा है और 2024 के लिए क्या इंपॉर्टेंट एरिया हो सकते हैं जहां पर हम फोकस करें और अपने जो मार्क्स है उसको और ज़्यादा इन्हेंस कर सकें। ये जो सीरीज़ चल रही है रिवीजन सीरीज़, जिसमें हम pastyearquestions के साथ-साथ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और जो भी कंटेम्प्रेरी रिपोर्ट्स हैं, केस स्टडीज़ हैं, एग्जांपल्स हैं, इसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इसको एक्सेस करने के लिए आप यूट्यूब की मेंबरशिप ले सकते हैं। यूट्यूब की मेंबरशिप के लिए नीचे ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आप शॉर्ट नोट सेलेक्ट करके 799 पर मंथ की मेंबरशिप को चूज करके आप इस वीडियो की एक्सेस और साथ ही साथ में जो मटेरियल्स वगैरह हैं उसको आप एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप Test Series ज्वाइन करना चाहते हैं तो Test Series भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। दो module with a Model Answer and without Model Answer, description में लिंक दी गई है, उस लिंक के जरिए आप Test Series में इनरोलमेंट कर सकते हैं। हम लोग अब चलते हैं और जो हमारा Human Geography वाला पार्ट है उसके Syllabus, उसके जो चेंजिंग पैटर्न है उसको जरा समझ लेते हैं कि आखिर में क्या हमारा पैटर्न चेंज हो रहा है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एरियाज होंगे जिसे हमें फोकस करके आगे आने वाले डिस्कशंस में इंक्लूड करना चाहिए। अब Human Geography में अगर आप देखेंगे तो हमारा जो फर्स्ट पार्ट निकल करके आता है वो है हमारा पर्सपेक्टिव इन Human Geography. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक इस वजह से भी होता है क्योंकि ये कई सारे आंसर्स के इंट्रोडक्शन में इस्तेमाल कर लिया जाता है। अब यहाँ पर हालांकि जो Syllabus दिया गया है वो स्टार्ट हो रहा है एरियल डिफरेंशिएशन से, लेकिन इस एरियल डिफरेंशिएशन से पहले भी कई सारे ऐसे टॉपिक है जो हम लोग डिस्कस करेंगे और मेनली आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर रट्टा मारना पड़ेगा। इस रट्टा मारने से आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट, मतलब कह सकते हैं कि थोड़ा सा मार्क्स ज़्यादा इन्हेंस कर जाएंगे। तो इस वजह से यहाँ पर इस टॉपिक को सिर्फ और सिर्फ Syllabus वाइज मत देखिएगा। Syllabus तो देखना ही देखना है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ हम लोग बियॉन्ड द Syllabus भी जाएंगे, यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। और ये जो एक जनरल Geography होती है जिसको हम लोग बोल देते हैं कि जनरल लैंग्वेज में लिख दिया गया है, इस जनरल लैंग्वेज से एक टेक्निकल ज्योग्राफिकल लैंग्वेज में आप किसी भी आंसर को बदल सकते हैं। तो इस वजह से ये एक टॉपिक और साथ में जो अगला टॉपिक है that is model theories and laws in Human Geography, इन दोनों को हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में और बियॉन्ड द Syllabus जा करके करेंगे, क्योंकि यही दोनों मार्क्स इन्हेंस करने का एक टूल आप बोल सकते हैं।
अब Syllabus वाइज अगर देखा जाए तो पहला टॉपिक आ जाता है एरियल डिफरेंशिएशन। अब इस एरियल डिफरेंशिएशन में देखिए 2023 में जो सवाल पूछा गया है वो पूछा गया है explain the sequential development of areal differentiation as a fundamental concept in human geography. यहां पर पूछा जा रहा है कि जो हमारा एरियल डिफरेंशिएशन है इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ या इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ। तो ऑब्वियसली इसको डेवलप करने के पीछे जितनी भी थ्योरीज हैं या जितने भी कंसेप्ट्स हैं उनको हमें लेकर के आने पड़ेंगे। हमें इससे पहले जो हमारे डिबेट चल रहे थे शेफर और हार्टशोर्न के बीच में उसको लेकर के आने पड़ेंगे। हमें यहाँ पर वो भी चीज़ें देखनी पड़ेंगी कि आखिर में जो बर्नार्ड वरेनियस और इमैनुअल कांत ने बोला था वो लोग किस तरीके से क्या डिबेट कर रहे थे और इसके आने वाले जो फर्दर जितने भी हमारे फिलोसफर्स जोग्राफर्स हैं उन लोगों की क्या डिबेट चली है। तो अब कहीं ना कहीं Syllabus का स्टार्ट तो एरियल डिफरेंशिएशन से है, लेकिन ये सवाल अपने आप में ही इससे पुरानी जितनी भी चीज़ें हैं उसको डिमांड कर रही है। अगर 2018 के भी क्वेश्चन को देखा जाए तो areal differentiation has provided the theoretical justification for studying region and regional geography. अब यहां पर भी एरियल डिफरेंशिएशन के सिग्निफिकेंस पर बात की गई है कि इसके सिग्निफिकेंस क्या है, क्योंकि इस मतलब इस एरियल डिफरेंशिएशन के अल्टीमेटली हम लोग यहां पर रीजनल Geography को ही स्टडी करते हैं। तो यहां पर यही बोला जा रहा है कि जो भी थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन है रीजन और रीजनल Geography को स्टडी करने के लिए वो हम लोग कैसे क्या लेकर के आएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस वाला पार्ट है जो कि मतलब चेंजिंग पैटर्न के तौर पे ही हम लोगों को देखने को मिल सकता है। 2016 में देखेंगे तो बेसिक सा क्वेश्चन आया हुआ है कि areal differentiation forms the core theme in geography. Hartshorne that is father of human geography भी जिनको बोला जाता है, तो ये कोर थीम इन Geography कैसे बन गई इसके बारे में बताना है। बाकी इसके अलावा तो बेसिक पूछा गया है कि एरियल डिफरेंशिएशन पर शॉर्ट नोट हो गया या critically examine the changing perspective on the concept of areal differentiation. अब देखिए अगर इन फ्यूचर अगर क्वेश्चन आया 2024 में अगर क्वेश्चन आता है तो अगेन जो एक्सपेक्टेशन है वो यही है कि इसी के सिग्निफिकेंस को लेकर के ही सवाल फिर से बनेगा। जिस तरीके से 2018 का सवाल बना है सेम इसी तरीके का फिर से क्वेश्चन बनेगा और इस वजह से यहाँ पर हमारे थोड़े से एग्जाम्पल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। यहाँ पर एग्जाम्पल्स हो गए या फिर जो केस स्टडीज़ वगैरह हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे क्योंकि यही दोनों अल्टीमेटली इसके सिग्निफिकेंस को और ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर बात किया जाए, जैसे मान लेते हैं कि डिजर्टिफिकेशन है। अब ये जो डिजर्टिफिकेशन है ये हालांकि स्टार्ट हुआ था सहारा डेजर्ट से। अब ये जो सहारा डेजर्ट है it was a region, ये एक रीजन है जिसको हम लोग डेजर्ट रीजन बोल सकते हैं। अब ये जो रीजन है अपने आप में एक्सपैंडिंग नेचर का, ये धीरे धीरे एक्सपैंड होते जा रहा है। एक्सपैंड होते होते अल्टीमेटली जो हमारा अरेबियन पेनिनसुला है ये अरेबियन पेनिनसुला फाइनली डिजर्टिफाइड हो गया। फिर उसके बाद से ये अरेबियन पेनिनसुला पाकिस्तान तक पहुंचा, पाकिस्तान के बाद राजस्थान का अरावली वाला एरिया पहुंचा और अब यही आगे और एक्सटेंड होकर के जो हमारा हरियाणा, पंजाब या वेस्टर्न यूपी का इलाका है या जो ईस्टर्न राजस्थान का एरिया है, इन सब एरियाज में भी अब धीरे धीरे एक्सपैंड हो रहा है। अब सहारा तो चलिए ठीक है, सहारा के जस्ट नीचे जो हमारा साहिल रीजन भी पड़ता है, ये भी यहाँ पर भी डेजर्टिफिकेशन है। तो हम लोगों ने जो स्टडी करना है, स्टडी करने के लिए we have study the region and its expanding nature, और ये हम कहीं ना कहीं इस एरियल डिफरेंशिएशन के बेसिस पर ही कर पा रहे हैं। तो इसके सॉल्यूशन पहले तो हमें आइडेंटिफाई करना पड़ेगा व्हाट इज द प्रॉब्लम, और अगर हम लोगों ने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लिया है, now we can use some solution. हम कुछ यहाँ पर सॉल्यूशन लेकर के आ सकते हैं। जैसे साहिल रीजन को बचाने के लिए यहाँ पर अगेन एक साहिल का ग्रीन वॉल लगाया जा रहा है। सेम ऐसे ही हमारे यहाँ पर भी अरावली वॉल बनाया जा रहा है, जिसके थ्रू ज़्यादा डेजर्टिफिकेशन ना फैलने पाए। जो एरिया डेजर्टिफाइड हो गए हैं वहाँ पर भी हम वेजिटेशन कवर ले आने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पर वेजिटेशन कवर लगाया जा सकता है। लेकिन जो बचा हुआ पार्ट है या जो अभी धीरे धीरे डेजर्टिफाइड हो रहा है वहाँ पर तो हम ग्रीन वॉल लगा ही सकते हैं। तो ये सब सिग्निफिकेंस के तौर पर आप लिख सकते हैं as part of areal differentiation. ये तो जस्ट एक एग्जांपल एनवायरनमेंट का लिया गया, सेम ऐसे ही और भी कई सारे एग्जांपल लिए जा सकते हैं जो ह्यूमन प्रॉब्लम है, जैसे पॉवर्टी को लेकर के या फिर एजुकेशन को लेकर के या फिर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ वगैरह को लेकर के। तो ये सब कहीं ना कहीं ये सब एरियल डिफरेंशिएशन से आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इसको दिखा सकते हैं। अगला जो टॉपिक है वो है रीजनल सिंथेसिस को लेकर के। अब देखिए इसी का एक एक्सटेंडेड वर्जन हमें देखने को मिल रहा है एरियल डिफरेंशिएशन का in format of regional synthesis. तो रीजनल सिंथेसिस में देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया है कि regional synthesis is a crux of geographical study. ये सब एक्चुअली जितना हम लोगों ने बात किया ये सब रीजनल सिंथेसिस ही है और ये सब रैटजल के आइडिया को लेकर के आ रहे हैं। तो यहाँ पर यही बताना है कि कैसे क्रक्स ऑफ human geography हो रहा है या फिर क्रक्स ऑफ geography है। अगला है dichotomy and dualism. I don't think इस पर कोई सवाल अब आना चाहिए क्योंकि ये अब एक आउटडेटेड सा पार्ट हो गया है। हालांकि इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे लेकिन उतना फोकस एरिया नहीं रहेगा क्योंकि अब उतना ज़्यादा इस पर क्वेश्चन नहीं बनने वाले हैं। सवाल सिंपल है कि डुअलिज्म इन geography क्या है या कॉन्सेप्ट ऑफ डुअलिज्म को एग्जामिन करना है, एटसेट्रा एटसेट्रा। इन्वायरमेंटलिज्म, अब यहाँ से जितने भी टॉपिक्स हैं ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और इस पर हमें थोड़ी सी थॉरो और डिटेल स्टडी करनी है क्योंकि इस पर जो क्वेश्चन बन रहे हैं वो बहुत डिटेल रहेंगे। और आप सरप्राइज मत होइएगा कि कल को अगर पेपर में कोई एक नया ज्योग्राफर का नाम दे दे जिसका नाम आप लोगों ने नहीं सुना है और आपसे पूछा जाए एक्सप्लेन करने को, इस तरीके के भी क्वेश्चन को हम लोग डील करेंगे, डोंट वरी, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें जो होंगी वो हमें थोड़ा सा प्रिपेयर रहने की ज़रूरत है कि कौन-कौन से एरियाज हैं जहां पर हम लोग प्रिपेयर रहें, मतलब अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस इन एरिया से आने के ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं। अब जैसे 2016 का ही सवाल है, discuss the relevance of stop and go determinism in present day context. अब ये ग्रिफिथ टेलर की सीधी सीधी थ्योरी पूछ ली गई है जो कि आसानी से लिखी जा सकती है। और ये जो स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म है ये अब इसका प्रेजेंट रेलेवेंस भी है, तो इस वजह से ये सब पार्ट काफी इंपॉर्टेंट है। हालांकि इससे पहले की जितनी चीजें हैं they are very very straight forward. जैसे there is a rejuvenation of environmentalism as a paradigm in geographical study, comment simple हो गया।
शॉर्ट नोट लिखना है एलन चर्चिल सेम्पल के बारे में, it is ardent supporter of determinism. तो यहाँ पर जो बेसिक आइडिया है वो डिटर्मिनिज्म एंड पॉसिबिलिज्म को लेकर के है, और ये जो डिटर्मिनिज्म एंड पॉसिबिलिज्म के डिबेट है उसके रिजल्ट के तौर पर निकल के आया था इन्वायरमेंटलिज्म। सो इन्वायरमेंटलिज्म बोलिए या नियो डिटर्मिनिज्म बोलिए, नियो इन्वायरमेंटलिज्म बोलिए, अब ये जो नियो जोड़ करके शब्द आते हैं ये आपके लिए अब ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए हैं, क्योंकि इस पर भी सवाल बनने के चांसेस हैं, क्योंकि अब चीज़ें बदल नहीं रही हैं। It is a changing perspective now, तो the changing perspective we have to deal, क्या चीज़ें आ रही हैं। तो यही है कि 2024 के पेपर में we can expect some name of new geographer, और we can expect a question on the present significance कि आज की डेट में इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, या फिर नियो करके कोई एक नया शब्द बना दिया जाएगा और उस पर भी सवाल पूछे जा सकते हैं। इन सारे तरीकों को हम लोग डिस्कस करेंगे, सो डोंट वरी। अगला हमारे पास आता है quantitative revolution and locational analysis. अब देखिए इस पर दो तरीके के सवाल बनेंगे, या तो इसको प्रेजेंट कंटेक्स्ट के तौर पे पूछ दिया जाएगा कि आज की डेट में इसका क्या प्रेजेंट रेलेवेंस है, रेलेवेंस को लेकर के सवाल बन सकते हैं, या जो दूसरा सवाल बन सकता है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड जो स्टैटिक पोर्शन है उसी को लेकर के होगा, किसी एक थ्योरी को दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि पूरा इसको एक्सप्लेन कर दो, ये सिंपल क्वेश्चन होगा। और जो प्रेजेंट रेलेवेंस वाली चीजें होंगी ऑब्वियसली ये एक dynamic current affair based question रहेगा, जहां पर केस स्टडी वगैरह को लेकर के आपको अपना जस्टिफिकेशन देना होगा। अब जैसे 2018 का सवाल देखिए, पहले अगर आप देखेंगे 2000 मतलब पहले वाले जो क्वेश्चन है, पुराने क्वेश्चन है, उसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि क्वांटिटेटिव रिवोल्यूशन का मतलब क्या है geography में, discuss its impact on the development of the subject, या फिर क्वालिटेटिव और बिहेवियरल रिवोल्यूशन में क्या मतलब शॉर्ट नोट है, क्वांटिफिकेशन का क्या मतलब होता है। तो ये जो शुरू में आए हुए हैं they are very very straight forward. लेकिन वही अगर हम लोग 2009 में देखें, 2009 में भी सिंपल है कि quantitative revolution and model building provide and empirical basis for geographical research. ये भी अगेन मॉडल मेकिंग को लेकर के है, जो मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशंस वगैरह किए जाते हैं उसको लेकर के है। 16 में जो सवाल है ये थोड़ा सा चेंजिंग नेचर का है। यहां पर पूछा गया है कि trace the origin and progress of QR in geography and bring out its merit and demerit. अब क्वांटिटेटिव रिवोल्यूशन किस तरीके से इसका डेवलपमेंट हुआ, इस डेवलपमेंट के बारे में यानी इसकी फिलॉसफीज लिखनी है और साथ में इसका जो मेरिट और डीमेरिट है इसको भी लिख देना है। अब थोड़ा सा यहाँ पर चेंजिंग नेचर इसलिए कहा जाएगा क्योंकि ये डेवलपमेंट के बारे में पूछा गया है कि जहां पर आपको पूरा इतिहास लिखना पड़ेगा कि क्या-क्या चीजें हैं, तो अगेन बियॉन्ड द Syllabus तो जाना ही पड़ेगा। 18 में जो सवाल पूछा गया है, critically, uh, discuss critically the manner in which quantitative revolution provided methodological foundation for model and model making in geography. पहले जो पूछा गया देखिए मॉडल बिल्डिंग पूछा गया, किस तरीके से मॉडल बिल्डिंग है। अब मॉडल बिल्डिंग के लिए जो मेथडोलॉजी यूज की जा रही है उस मेथडोलॉजी के बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या मेथडोलॉजी यूज की जा रही है। अब मेथडोलॉजी में कई तरीके होते हैं, जैसे एक होता है जहां पर आप सिस्टम एनालिसिस कर लेते हैं, तो सिस्टम एनालिसिस को लेकर के आते हैं। प्लस यहाँ पर तीन चीज़ें होती हैं, एक होता है जिसे हम लोग बोलते हैं नोड, दूसरी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं लिंक, तीसरी चीज़ें होती हैं जिसे हम लोग बोलते हैं फ्लो। तो ये सब कुछ मेथडोलॉजीज हैं, हालांकि और भी मेथडोलॉजीज हैं जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे आगे। साइंटिफिक हो गया, इंपीरिकल हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा, डिस्क्रिप्टिव हो गया, ये सारी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलेंगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा। एंड, uh, यहाँ पर भी अगेन जो क्वेश्चन रहेंगे वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि किस तरीके का पूछा जा सकता है। आप लोग आगे से नेक्स्ट क्लास से, हालांकि लास्ट क्लास में भी बोला गया था, नेक्स्ट क्लास से जब भी आप लोग क्लास करने बैठिए तो take the print out of this sheet, इस शीट का आप प्रिंट आउट लीजिएगा। और कुछ और भी आप लोगों को मटेरियल्स वगैरह दिए जाएंगे जिसका प्रिंट आउट लेके बैठेंगे, ताकि शॉर्ट नोट वाली जितनी भी चीज़ें हैं ये शॉर्ट नोट मेकिंग आप लोग आराम से कर सकें। और ये जो शॉर्ट नोट होगा ये प्रिपरेशन का एक की चेंजर बनेगा आप लोगों के लिए। तो इस वजह से जो भी मटेरियल पहले दिया जाएगा, take the print out of the sheet and फिर उसके बाद से क्लास में बैठिएगा, ताकि साथ ही साथ में आप लिखते चलें कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें हमें फोकस करनी है। ध्यान रखना है कि upsc एक समुद्र है, एक सागर है, ठीक है, समुंदर है एकदम, जहां पर आपको ना ओर मिलेगा ना छोर मिलेगा ना डेप्थ मिलेगी। आपको अपना एरिया एक डिमार्केट करना है और देखना है कि कहाँ पर भूकंप, कहाँ पर जो है, अ, जो जितनी भी ये सुनामी वगैरह है ये सब नहीं आ रही है, कौन सा शांत इलाका है, बस उसी शांत इलाके पे आपको रहना है, ठीक है। तो ये शांत इलाके के लिए it is very important for you to at least demarcate the area. So demarcate करना ज़रूरी होता है। अब ये जो टॉपिक है radical geography, behavioural geography, human geography and welfare approaches, ये सब कंटेम्प्रेरी थ्योरीज हैं, ये सारी कंटेम्प्रेरी थ्योरीज हैं। अब चूंकि यहाँ पर इनका नाम लिखा हुआ है तो इस वजह से अगेन यहाँ पर भी अगर कोई नया ज्योग्राफर का नाम दे दे और आपसे पूछ लिया जाए तो सरप्राइज नहीं होना है। अगेन यहाँ पर नई नई चीज़ें एक्सप्लोर की जा सकती हैं upsc के द्वारा। और 2024 का पेपर एक टफ पेपर बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं। हर तीसरे साल पे टफ पेपर बनता है, तो मान के चलिए इस साल भी काफ़ी टफ पेपर बनेगा और टफनेस इन्हीं सब चीज़ों को लेकर के आई जाती हैं, ठीक है। तो अब जरा देखिएगा क्या है इसमें। अब पुराने क्वेश्चंस तो वही हैं, क्वालिटेटिव बिहेवियरल रिवोल्यूशन क्या है, फिर बिहेवियरल geography का इमरजेंस किस तरीके से हुआ है, ठीक है, disillusionment with axiom on which models were based and axioms were far removed from reality. फिर है रेडिकल अप्रोच के बारे में बेसिक पूछा गया है, critically analyse human and welfare approach, human, human geography, radical and welfare approach, behavioural geography. तो मतलब इन तीनों का radical geography, behavioural geography, human geography and welfare approaches, इनकी शुरू में केवल और केवल डेफिनेशंस पूछी गई हैं कि क्या डेफिनेशन है। अब देखिए इस डेफिनेशन के बाद अब एक चांस है कि कंट्रीब्यूशंस पूछा जाए। कंट्रीब्यूशन के बाद चांस होता है कि इनका प्रेजेंट रिलेवेंस पूछा जाए कि आज की डेट में इनका क्या प्रेजेंट रिलेवेंस है। तो अब आगे अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी सेम वही कॉन्सेप्ट ऑफ मेंटल मैप के बारे में पूछा गया है। फिर है contribution of geographers in the development of radical geography. अब देखिए कॉन्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हो गए, पहले बेसिक डेफिनेशन पूछी गई है, अब डेफिनेशन के बाद में अब कॉन्ट्रीब्यूशंस पूछे जाने शुरू हो गए। अब है the welfare face of geography make it is an inner disciplinary subject. ये देखिए इसके सिग्निफिकेंस से रिलेटेड अब सवाल आने शुरू हो गए। सिग्निफिकेंस 2015 का सवाल है, देखिए सिग्निफिकेंस पर पूछा गया। सिमिलरली इसी तरीके से अप्रोच पूछा गया, अप्रोच हो गया, मेथडोलॉजी हो गई, तो मेथडोलॉजी वगैरह पूछा जाना अब यहाँ पर भी शुरू हो गया। ये सब एडवांस वर्जन है, थर्ड लेवल बोल सकते हैं इसको। Geography is a contested and multi paradigmatic discipline with a strong Eurocentricity that has only recently been challenged. अब देखिए फिर से ये एक ओपन एंडेड टाइप का क्वेश्चन है और ये अगेन एक सिग्निफिकेंस एंड मेथोडोलॉजी दोनों को ही ज्वाइन, मतलब दोनों को मिलाता हुआ सवाल है। 18 में पूछा गया। 18 में इसी तरीके से welfare geography emphasize spatial inequality and territorial justice. फिर से देखिए इसके सिग्निफिकेंस को लेकर के सवाल पूछा गया कि वेलफेयर geography का क्या मतलब होता है। Comment with reference to the main idea and scope of subfield. फिर देखिए 21 में क्या पूछा गया है, the inter relationships between social and spatial structure और कॉम्प्लेक्स। फिर से देखिए अगेन सिग्निफिकेंस, फिर से सिग्निफिकेंस पर सवाल पूछा गया है। तो अब मान के चलिए जो भी क्वेश्चन आएंगे, या तो इस साल कोई नया ज्योग्राफर का नाम देकर के आपसे सवाल पूछ दिया जाएगा कि इसकी कंट्रीब्यूशन के बारे में बताइए, या फिर फिर से कोई एक स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और उसी के सिग्निफिकेंस के बारे में पूछा जाएगा कि बताओ इसका क्या सिग्निफिकेंस है, या कोई एक स्टेटमेंट दे दी जाएगी और उसी के बेसिस पर अल्टीमेटली आप लोगों से सवाल पूछ दिए जाएंगे। ठीक है, तो मेक श्योर कि आप इस पर तैयार रहिए। बाकी देखिए कुछ और भी छोटे मोटे इसी तरीके की चीज़ें पूछी गई थी कि एक्सप्लेन कहाँ गया यूरोपियन ज्योग्राफर के बारे में, हालांकि ये काफ़ी पुराने क्वेश्चंस है। फिर उसके बाद से अरब ज्योग्राफर के बारे में। अब देखिए ये सब क्या है कि आप Syllabus में है नहीं डायरेक्टली, तो डायरेक्टली क्वेश्चन तो नहीं आना चाहिए, लेकिन डायरेक्टली नहीं आने का मतलब ये नहीं है कि आएगा नहीं, ये बदल करके कंटेक्स्ट बदल करके पूछ लेते हैं, तो इसलिए इन सारी चीज़ों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे ही करेंगे। कॉल रिटर और हम्बोल्ट के बारे में यहाँ पर पूछ दिया गया है, अल बरूनी अरब ज्योग्राफर के बारे में पूछ दिया गया, पैराडिम शिफ्ट के बारे में पूछा गया है कि ट्वेंटी सेंचुरी में किस तरीके से ज्योग्राफिकल थॉट में एक पैराडिम शिफ्ट हो रही है। टाइम geography के बारे में पूछा गया है, हैगर स्ट्रैंड वगैरह के बारे में यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिलेगा, डिफ्यूजन के बारे में हमें देखने को मिल जाएगा। तो ये सब जो एरियाज हैं they are very very important, और इन एरियाज से ही मेनली हमारे क्वेश्चन बनने के काफ़ी, मतलब हालांकि ऐसे क्वेश्चन तो डायरेक्टली नहीं बनेगा, लेकिन ये हमें यूज करना रहेगा, हम ये यूज कर सकेंगे क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करने में, क्वेश्चन को जस्टिफाई करने में हमें इस तरीके के सवाल, मतलब इस तरीके के सवाल हम लोग लिख सकते हैं। They are very very important और मतलब यूजफुल रहेगा। मैं ये बस कहूँगा कि ये यूजफुल है, पढ़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। डिफ्यूजन कंसेप्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारे लिए होने वाला है। अगला जो हमारे पास टॉपिक पूछा गया है वो है हमारे लैंग्वेज, रिलीजन एंड सेकुलराइजेशन को लेकर के। अब हमारे पास में जैसे लैंग्वेज को लेकर के, a language originate at a particular place and and diffuse to other location through the migration of its speaker. अब देखिए यहाँ पर भी कॉन्सेप्ट ऑफ डिफ्यूजन के बारे में पूछ दिया गया है कि कॉन्सेप्ट ऑफ डिफ्यूजन क्या है। सो अगेन डायरेक्ट नहीं पूछा जाएगा, लेकिन इनडायरेक्ट वे में तो आपको यूज करना ही करना है, ठीक है। सिमिलरली इसी तरीके से ये एक और क्वेश्चन है, यहाँ पर ये लिखना छूट गया है। एग्जामिन दिस स्टेटमेंट, अच्छा नहीं सही तो है। Examine this statement in the context of language hotspot and endangered language hotspot. फिर है why is radicalism seen as major paradigm shift, explain its cause, approach and criticism. तो ये एक इंपॉर्टेंट अगेन पार्ट है, रेडिकलिज्म को लेकर के सवाल पूछा गया है, किया जा सकता है। मैं ये कहूंगा कि after the discussion part we can easily handle these type of questions. Now coming to the next part, that is cultural region of the world. ये मैं कहूंगा सुपर इंपॉर्टेंट पार्ट है, this is super important part, काफी इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा हमारे लिए। कैसे? इसका एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन आने के चांसेस बिल्कुल है, डायरेक्ट चांसेस, ठीक है। अच्छा, ऊपर वाला जो पार्ट है एक्चुअली लैंग्वेज को लेकर के इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे ट्राइबल लैंग्वेजेस अब धीरे-धीरे शेड्यूल लैंग्वेजेस वगैरह धीरे-धीरे क्या है कि विलुप्त होते आ रही है, दैट इज इंडेंजर्ड होते आ रही है, और इसलिए डिमांड भी होती है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा उड़ीसा में जो कोई लैंग्वेज है उसको बोला जा रहा है कि शेड्यूल लैंग्वेज में ऐड कर दिया जाना चाहिए। तो एक चांस जरूर बनता है कि इस तरीके के सवाल जरूर बन सकते हैं। और इनफैक्ट ये भी पूछा सकता है कि why all this type of languages are getting endangered, ठीक है। एंड ये भी बोल, बोला जा सकता है कि आखिर में इन सब लैंग्वेजेस को थ्रेट क्यों है, because people are practising their culture. तो आखिर में कल्चर को अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो लैंग्वेज, एथनिसिटी, इन सबको थ्रेट क्यों होते आ रहा है, ये पार्ट हम लोगों को देखना रहेगा। सिमिलरली कल्चरल रीजन को लेकर के है तो एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, दूसरा इनडायरेक्ट वे में इसको काफी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इनडायरेक्ट वे में किस तरीके से देखना है इन सब चीजों को भी हम लोग देख सकते हैं। Now give a critical question nature किस तरीके का है, देखिए 19 में अगर देखेंगे तो यहां पर देखिए globalisation which is a threat to the cultural region. तो यहां पर बोला जा रहा है कि globalisation can often subsume folk culture. अब ये दोनों पार्ट कर सकता है, या तो इसको और ज्यादा प्रमोट कर सकता है, ठीक है, और ज्यादा प्रमोट कर सकता है in a format of tourism, in a format of, uh, intangible heritage. और दूसरा हो सकता है कि मॉडर्निज्म के, मॉडर्निज्म का ये जो फोकस एरिया है उसमें पूरी तरीके से दब करके खत्म हो जाए, कि यानी कि इंडेंजर्ड हो जाए, सबज्यूम हो जाए। तो यही सवाल पूछा गया, what are is positive and negative impact. तो ग्लोबलाइजेशन का अब ये देखिए एक चेंजिंग नेचर बता दिया गया है, 2019 में एक चेंज बता दिया गया है कि yes we are going to ask the question about globalisation and its impact on the culture.
अब जो सवाल आएगा, अब जो सवाल रहेगा उस पर फोकस किया जाएगा कि कल्चरल रीजन इंडेंजर्ड क्यों होते जा रहे हैं, या फिर कल्चरल रीजन अब इन पर थ्रेट क्यों है, और थ्रेट अगर है तो क्या हम सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ये सब क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। इससे पहले देखिए 17 में भी देखिए चेंजिंग नेचर आपको देखने को मिल रहा है कि the traditional cultural identities are at loss. Cultural identity loss का मतलब यह है कि they are endangered with the growth of global connectivity. Again देखिए ग्लोबलाइजेशन को कनेक्ट किया गया है और वही चीज 2019 में थोड़ा सा बढ़ा के पूछ दिया गया है। 15 में देखिए cultural region are most suited unit to study the diversity of area. तो ये तो बेसिक है, डेफिनेशन को लेकर के है कि हाँ जो कल्चरल रीजन होते हैं वो डाइवर्सिटी वाले रीजन होते हैं। इसके अलावा 14 में पूछा गया Indo Gangetic hearth is considered to be one of the world's richest cultural realm. और बाकी उसके ऊपर जो पूछे गए हैं they are very very fundamental, जैसे ऑक्सीडेंटल कल्चर के बारे में, वर्ल्ड कल्चर के क्लासिफिकेशन के बारे में, cultural region of the world, major cultural realm etcetera etcetera. ये सब तो बेसिक सवाल है, इस पर ये तो बेसिक्स हो गया, ये तो आपको पता होने ही होने चाहिए। ये सब फ्लो चार्ट में बनेगा, ठीक है, इन सब क्वेश्चन के फ्लो चार्ट में बनेगा। लेकिन अब जो नेचर है वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि what could be the next nature. Human development index, अब देखिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पर तो नहीं, लेकिन इससे रिलेटेड जो इंडेक्स है जैसे वुमेन इंडेक्स हो गया या फिर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स हो गया, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट हो गया, इन सब चीज़ों को लेकर के अब जरूर सवाल बन सकते हैं। अब जैसा देखिए अभी है 2023 में देखिए, अब ये नहीं पूछा गया है ह्यूमन डेवलपमेंट, ये पूछा गया है जेंडर डेवलपमेंट। तो what is the relation between gender equity and human development. अब देखिए ये जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में अब धीरे-धीरे चीजें आ रही हैं। तो आप मान के चलिए कि अब अगर क्वेश्चन आया, हालांकि अब थोड़ा सा मुश्किल है इस साल क्वेश्चन आना, लास्ट ईयर अगर आया है तो, लेकिन अगर क्वेश्चन आया तो मान के चलिए कि इस तरीके के नए इंडेक्स के सिग्निफिकेंस और उसकी जो मेथडोलॉजी है इस पर सवाल बनेंगे। तो इसकी जो मेथडोलॉजी है इस पर, इसको जरा सा आप लोग ध्यान रखेंगे, स्पेशली ये जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है ना, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस पर ही क्वेश्चन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं आने की। तो मेथडोलॉजी और इसकी जो रेलेवेंस है, इसकी रेलेवेंस वाले पार्ट आपको पता होना चाहिए। थोड़ा सा देखिए यहाँ पर डेटा वगैरह पता रहेगा तो आप लोगों के लिए एडवांटेज रहेगा, तो इस वजह से डेटा भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स ये काफ़ी न्यूज़ में रहा है। और दूसरी चीज़, नीति आयोग ने भी अब रिपोर्ट निकाली है इसको लेकर के, तो इस वजह से इस पर भी सवाल बनने के चांसेस जरूर हैं। इसके अलावा देखिए 2020 में सवाल पूछा गया है, write an essay on gender equity and equality in India in the context of balanced human development. अब देखिए 20 वाला सवाल, 21 वाले, मतलब कि जो 23 वाला सवाल है उसका एक तरीके से प्रमोशन है, मतलब दिखा रहा है, एक कह सकते हैं ना ट्रेलर दिखा रहा है।
बाकी तो इसके अलावा सिंपल है कि human development index has brought about a paradigm shift in the way people think about the development process. अब जैसे यही है कि ज-, जन, जो हमारा जीडीपी ग्रोथ होती है वर्सेस ह्यूमन डेवलपमेंट ग्रोथ होती है, इन दोनों को लेकर के कहीं ना कहीं इस पार्ट को लेकर के आ गया। शुरुआत में तो बाकी बेसिक्स है, तो आप देखेंगे अगर आप तो एक पहले बेसिक पूछा गया, फिर उसके बाद से economic growth versus human growth. अब यहां पर within human growth we are considering gender growth versus human growth, और अब जो बनेगा वो बनेगा पॉवर्टी वर्सेस ग्रोथ, ठीक है। इसको लेकर के यही मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स वाली चीज को लेकर के आएगा सवाल। अगला जो टॉपिक है वो है मॉडल थ्योरीज एंड लॉज को लेकर के। मॉडल थ्योरीज एंड लॉज दो ही पार्ट इसके बनते हैं। एक तो सिस्टम एनालिसिस वाला जो पार्ट है, इसमें आप लोग, अ, मतलब ये तो सिंपल एक मेथोडोलॉजी का पार्ट है, और ये हेयर एंड देयर करके पूरे पेपर में कम से कम अगर मैं कहूँगा कि, अ, टोटल अगर 20 सवाल भी आ रहे हैं तो 20 में मैं कहूँगा 12 सवाल में आप सिस्टम एनालिसिस का इस्तेमाल तो करेंगे ही करेंगे, इधर उधर करके करेंगे ही करेंगे, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक होता है। अब इसमें देखिए सवाल बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड से शुरू शुरू में है कि सिस्टम अप्रोच के बारे में बताइए, सिस्टम अप्रोच के बारे में शॉर्ट नोट लिखिए, ठीक है, Human Geography में इसका कंसेप्ट और एप्लीकेशन क्या है, तो ये सब तो फर्जी क्वेश्चन है। सवाल यहां से स्टार्ट होता है कि with suitable example describe importance of system analysis in geographical study, explanatory note on geographical system, critically analyse application of models in geography. अब ये सब जो क्वेश्चन है ये आपका थोड़ा एनालिसिस वाला पार्ट है। एनालिसिस वाले पार्ट का मतलब इस पर सिग्निफिकेंस पूछी जा रही है और साथ ही साथ में आपसे पूछा जा रहा है इसका मेथडोलॉजी क्या है। मेथडोलॉजी पार्ट अब काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन गया है, मेथडोलॉजी ये काफी इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया है, तो इस पर हम लोग फोकस भी ज्यादा करेंगे। अब इसके अलावा Malthusian, Marxian and demographic transition model को लेकर के है, ठीक है। अब मेनली ये तो है पॉपुलेशन वाली, तो पॉपुलेशन की थ्योरीज यहाँ पर हम लोगों को देखनी पड़ेंगी। शुरू में फिर वही है स्ट्रेट फॉरवर्ड सी चीज़ें कि पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है, मार्क्स का जो आइडिया है on the population is more humanistic in nature. अब देखिए perspective in human geography plus models and theories, इन दोनों का इस्तेमाल किया जा रहा है। 15 में सवाल अच्छा है। 18 में इसी तरीके से सवाल पूछा गया कि elaborate upon the influence of Marxist philosophy on geographical research, outline key theme addressed by Marxist geographer since 1970। Same इसी तरीके का नेचर, थोड़ा सा एक्सप्लेनेटरी लिखना है। अब देखिए नए ज्योग्राफर का नाम यहां पर आ गया कि brief outline the idea related to sense of place as propounded by Yi Fuxuan and Relph. नए ज्योग्राफर का नाम आ गया और फिर वही मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट करके चलिए कि नए ज्योग्राफर का नाम आपको पेपर में देखने को मिल सकता है 18 में। फिर इसी तरीके से 2020 में पूछ दिया गया माल्थुसियन और नियो माल्थुसियन। मैं कहूंगा न्यू वाला जो शब्द होता है ये upsc का बड़ा फेवरेट एरिया है।
तो इसी को लेकर के यहाँ पर पूछा गया है, आपको बताना है इन दोनों को कंपेयर एंड कंट्रास्ट करना in the context of population growth, resource use and environmental impact, ठीक है। और इसी तरीके के क्वेश्चन आप अब एक्सपेक्ट भी करिए कि आएगा। 2023 में देखिए क्या सवाल है कि stages of demographic transition are reflection of uneven economic development across the globe. अब ये जो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन के जो डिफरेंट स्टेजेस हैं, पहले तो आपको पता होना चाहिए डेमोग्राफिक ट्रांजिशन जो दिया गया था, जैसे नोटेस्टीन वगैरह जो, जो दे रखा है, ठीक है, तो इसका इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ में क्या, और ग्लोब पूछा गया है तो आपको हर जगह पर बताना है। हर जगह पर मतलब यूरोप में किस तरीके से चल रहा है, अफ्रीका में किस तरीके से चल रहा है, एशिया में किस तरीके से चल रहा है, अमेरिका में किस तरीके से चल रहा है, लैटिन अमेरिका में किस तरीके से चल रहा है, साउथ अमेरिका में किस तरीके से चल रहा है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो हर पार्ट को आपको यहाँ पर दिखाना होगा। 2023 का क्वेश्चन है और मैं कहूँगा कि बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और यही, यही मेन पार्ट है जो आपको देखने हैं। यहाँ पर भी सेम वही है, मेथोडोलॉजी वाला पार्ट हो गया और सिग्निफिकेंस का पार्ट हो गया। बेसिक तो आपको देखना ही है, बेसिक के अलावा ये दोनों चीज़ें आप देखेंगे कि अब upsc का फोकस एरिया बनते जा रही है। फिर आपका सेंटर प्लेस थ्योरी हो गया, जो आपका मेन जैसे सेटलमेंट वाले पार्ट, इंडस्ट्रियल वाले पार्ट है, उसको लेकर के आ जाएगा। शुरू में तो अगेन बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि क्रिस्टॉलर की सीपीटी थ्योरी को बताइए, एक्सप्लेन करिए, शॉर्ट नोट लिखिए, इसकी एप्लीकेबिलिटी बताइए। फिर उसके बाद से क्रिस्टॉलर और लोश में क्या डिफरेंस है वो बताइए, फंक्शनल बेसिस बताइए। तो ये शुरू में तो बड़ा बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं। 16 में बताया गया कि critically account the Losch theory of central place, Losch theory को भी आपको क्रिटिसाइज करना है। 17 में पूछा गया क्रिस्टॉलर जो सीपीटी है उसकी एप्लीकेबिलिटी, मतलब वही प्रेजेंट रेलेवेंस के बारे में पूछा गया, तो ये प्रेजेंट रेलेवेंस पर ही क्वेश्चन बन रहा है। फिर है प्रेजेंट कंटेक्स्ट, देखिए सीपीटी का फिर पूछ दिया गया 2021 में। फिर है सूटेबल एग्जांपल के थ्रू जो लोश का मॉडल है of the locational theory related to centre place, why this has been criticise, इसके क्रिटिसिज्म क्यों की जा रही है। तो मेन जो सवाल बनेंगे वो यही बनेंगे कि आपका प्रेजेंट कंटेक्स्ट को लेकर के क्या क्वेश्चन आ रहा है। परवेक्स एंड बॉडेविले, ये आपकी ग्रोथ इकोनॉमिक Geography से रिलेटेड है, so this is economic geography का मॉडल। अब यहाँ पर हालाँकि देखिए जो नाम लिखे गए हैं ये तो नाम है ही, इसके अलावा कुछ और भी मॉडल्स हम लोग देखेंगे, कुछ एक्स्ट्रा नाम हम लोग देखेंगे। अभी हम लोगों ने बोला ना कि पर्सपेक्टिव और जो मॉडल वाला पार्ट है, इन दोनों चैप्टर में हम लोग बियॉन्ड द Syllabus जाएँगे and this is, um, this is important, और ये कहीं ना कहीं डिमांड भी है एग्जाम की। अब यहाँ पर सिंपल है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेज के बारे में, फिर उसके बाद से 18 में पूछ दिया गया है इसकी इकोनॉमिक ग्रोथ और रीजनल डेवलपमेंट के थीसिस के बारे में। तो या तो स्ट्रेट फॉरवर्ड, वही स्ट्रेट फॉरवर्ड वाला स्टैटिक वाला क्वेश्चन बन जाएगा, या फिर इसके जो कंटेम्प्रेरी मतलब वो है रेलेवेंस है इसके बारे में पूछ दिया जाएगा। तो ये तैयार रहना है, इसमें कुछ I don't think ये और खास बनेगा।
Von Thunen agricultural location, agriculture के पार्ट को लेकर के है। अब देखिए 2020 में सवाल पूछा गया है कि इसके रेलेवेंस, प्रेजेंट रेलेवेंस के बारे में पूछा गया, ठीक है, प्रेजेंट कंटेक्स्ट को लेकर के। फिर एग्रीकल्चरल लोकेशन कंटेम्प्रेरी कंटेक्स्ट देखिए 2015 में, तो यही है, इसके कंटेक्स्ट को लेकर के, रेलेवेंस को लेकर के ही मेन सवाल बनेगा, बाकी तो इसके जो बेसिक्स हैं वो तो रहेंगे ही रहेंगे। सिमिलरली इसी तरीके से वेबर में भी बात करिए, यहाँ पर भी सेम वही है, present a critical account of this, मतलब प्रेजेंट कंटेक्स्ट क्या है आज की डेट का। सिमिलरली इसी तरीके से distinguish between isodapane and isotime and critically examine the least cost theory of industrial location given by Alfred Weber. Straight forward सी सवाल पूछ दी गई, बाकी ऊपर भी वही है, स्ट्रेट फॉरवर्ड सी सवाल पूछी गई है। रोस्टोव के बारे में देखिए फिर वही है कि 2018 में outline briefly age of mass consumption as described by Rostow in his multi stage theory. अब जैसे इन्होंने जो 5 स्टेजेस के बारे में बात किया हुआ है, इस 5 स्टेज में जो एज ऑफ मास कंजम्पशन है फिफ्थ लेवल, उसके बारे में यहां पर बताना है। इसके अलावा देखिए take off and subsequent stage के बारे में पूछा गया प्रोपाउंडेड बाय रोस्टोव, और बाकी तो खैर बेसिक्स है ही, ठीक है। तो यहां पर भी देखिए प्रेजेंट कंटेक्स्ट के बारे में पूछा जाएगा और रोस्टोव एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनेगा हमारे आंसर राइटिंग का, हमारे आंसर राइटिंग का ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनेगा स्ट्रक्चर करने के लिए, तो हम लोग देखेंगे कैसे बनता है। फिर उसके बाद से हमारे पास में पॉलिटिकल थ्योरीज हैं, अगेन ये सब भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जियो पॉलिटिक्स के क्वेश्चन को हैंडल करने के लिए ये मॉडल काफ़ी इस्तेमाल आने वाला है। अब यहाँ पर भी देखिए शुरू में तो बेसिक्स है, हार्टलैंड कंसेप्ट के बारे में बताइए, रिमलैंड थ्योरी के बारे में बताइए, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब देखिए आज की डेट में क्या है कि discuss how and why Mackinder modified the concept of pivot area after world war. World war के बाद में क्यों इन्होंने अपनी थ्योरी को बदला, या फिर इसके रेलेवेंस के बारे में बताइए आज की डेट में, या फिर heartland theory is gaining importance once again, कि कैसे ये इंपॉर्टेंस, जैसे वही रशिया की पिवोटल थ्योरी को लेकर के कि कैसे ये अब इंपॉर्टेंट एरिया बनते जा रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद से बाउंड्री एंड फ्रंटियर को लेकर के अगेन पॉलिटिकल Geography का ही क्वेश्चन है। अब यहाँ पर 2023 में देखिए सवाल पूछा गया है, यहाँ पर है boundaries and frontier have a different meaning in geographical literature. अब आपको बताना है, मतलब स्टैटिक सा सवाल है। फिर इसी तरीके से 2021 का सवाल है कि boundaries are important in geopolitics, explain what issues develop from the inclusionary and exclusionary aspect of borders. तो ये सब जो क्वेश्चंस हैं इसमें दो तीन चीज़ें, एक तो आपके पास में एग्जाम्पल भरपूर होने चाहिए, ठीक है, एग्जाम्पल्स होने चाहिए, कुछ केस स्टडीज़ वगैरह भी होनी चाहिए, जैसे, अ, साउथ चाइना सी का केस स्टडी आपको तैयार रखना है, ठीक है, मैक्सिको और यूएसए बॉर्डर की केस स्टडी को तैयार रखना है, ठीक है, और, अ, जैसे कुछ और भी रीजन्स है, जैसे कराबाख नगोर्नो रीजन के बारे में देखा होगा आप लोगों ने, अजरबैजान को लेकर के है, ठीक है, आर्मेनिया अजरबैजान के बीच में डिस्प्यूटेड एरिया है, प्लस, अ, इसी तरीके से, अ, गाजा स्ट्रिप को लेकर के देख लीजिएगा। तो ये सब कुछ केस स्टडीज़ आप लोग तैयार रखिएगा। और इंडिया के भी पार्ट को देख सकते हैं, अक्साई चीन वाला पार्ट हो गया या पीओके वाला पार्ट हो गया, तो ये सब पार्ट जो होता है एग्जाम्पल के थ्रू तैयार रखना है कि बाउंड्रीज और फ्रंटियर में क्या डिफरेंस है and how it can become a area of instability और एरिया ऑफ थ्रेट।
अगला है पॉपुलेशन एंड सेटलमेंट Geography को लेकर के। अब पॉपुलेशन एंड सेटलमेंट Geography में देखिए आएगा क्वेश्चन स्टेट से स्टेट, ठीक है, और चीज़ें जो रहेंगी वो देखिए रिपोर्ट बेसिस पर रहेंगी, कोई ना कोई रिपोर्ट आई रहेगी, उस रिपोर्ट को ही लेकर के सवाल, या तो रिपोर्ट को लेकर के सवाल बनेगा या फिर स्ट्रेट सवाल बनेगा, इसमें कुछ तामझाम करने वाली बात नहीं है। अब स्ट्रेट सवाल में क्या है, जैसे 2020 में देखिए account of world population transition in the context of fertility decline and socio economic development, एक रिपोर्ट बेस्ड क्वेश्चन है कि एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के ही चीज़ों को लेकर के लेकर के यहाँ पर आ जाना है। अब जैसे अगर हम लोग वर्ल्ड के रिपोर्ट के बारे में बात करें तो यूनेस्को की रिपोर्ट इस तरीके से निकलती है, यूनेस्को के द्वारा निकाली जाती है, या यूएन स्कैप के बारे में ये इनके द्वारा भी निकाली जाती है, इकोसोक के बारे में निकाली जाती है। तो ये सब संस्थाएँ हैं जो इस पर रिपोर्ट निकालती हैं। इंडिया में अगर बात किया जाए तो हमारे पास भी रहते हैं इसी तरीके के, जैसे एक निकाला गया है ना जो हमारा एक तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भी आप देख सकते हैं पॉपुलेशन को लेकर के, प्लस नेशनल पॉपुलेशन जो पॉलिसीज़ है उनको लेकर के हम देख सकते हैं, या जो पॉपुलेशन की थ्योरी मतलब कि रिपोर्ट्स आती हैं उसको लेकर के देख सकते हैं। और एक होता है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, ये इंपॉर्टेंट है, इसी पार्ट को मेन सवाल इस पर बनता है। यही है जैसे इंडिया की food scarcity in the context of population growth, Malthusian theory को लेकर के यहाँ पर बनाना है with some reports and with some data. फिर इसी तरीके से बाकी और भी सेम वही यही सब सवाल पूछे गए हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड से हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। दो ही तरीके के सवाल बनते हैं, या तो रिपोर्ट बेस्ड रहेगा या कोई स्ट्रेट रहेगा, ठीक है। 2023 में देखिए इसी तरीके का एक सवाल है, critically discuss food and nutritional problem associated with the developing world, F A O की रिपोर्ट है सीधे सीधे, और इसी को पॉपुलेशन के साथ में लिंक कर दिया गया है, ठीक है। अच्छा, मैं बार बार जो बोलता हूँ ना कि ये रिपोर्ट है वो रिपोर्ट है, अब आप क्या लगातार जा करके हर एक वेबसाइट को छानेंगे क्या कि कहाँ पर कौन सी रिपोर्ट है? नहीं, इतना नहीं करना है। जो मंथली मैगजीन्स वगैरह आती हैं उसमें ये सब कवर्ड है, मंथली मैगजीन में आपको कवर मिल जाएगा। बस आपको क्या है, इस मंथली मैगजीन से कुछ चीज़ें छांट करके निकाल करके ले आनी है जो आपके रिपोर्ट मतलब जो आपके काम की है। That's it. Current affairs तो आप पढ़ ही रहे होंगे, करंट अफेयर्स तो आपको पढ़ना ही है एनीवे, प्रीलिम्स में भी आप लोगों ने कर रखा होगा। तो बस ये है कि इस मैगजीन से आपको चीज़ें निकाल लेनी है। देखिए ये बड़ा आइडियल केस होता है कहना कि वेबसाइट विजिट करना चाहिए, वहाँ से चीज़ों को देखना चाहिए, हो नहीं पाता है। ये सब कहने में अच्छा लगता है बट प्रैक्टिकल नहीं हो पाता है। और आज की डेट में अगर आप देखेंगे तो आप प्रिपरेशन भी कर रहे हैं, और प्रिपरेशन हर दिन एक लेवल की नहीं होती है, कभी होती है वेवी होती है, कभी बहुत बढ़िया, कभी उस दिन मज़ा नहीं आ रहा है, कभी थोड़ा सा डीप डाउन भी होता है। तो ऐसी चीज़ें चलती रहती हैं और इस इन सब चीज़ों को लेकर परेशान नहीं होना चाहिए, सबके साथ होता है। ऐसा कोई भी नहीं हो सकता, रोबोटिक नहीं हो सकता है कोई कि स्ट्रेट फॉरवर्ड एकदम एक लेवल पे ही चलते रह रहा है। कोशिश करनी चाहिए अप्स एंड डाउन्स कम रहें, लेकिन अप्स एंड डाउन्स तो रहेंगे ही, this is human nature now. कभी अच्छा लगेगा, कभी बुरा लगेगा, कभी तो संडे आएगा। चलिए सो डेमोग्राफिक एट्रीब्यूट को लेकर के इसी तरीके से सवाल है। यहाँ पर भी सेम वही सेम चीज़ें होंगी। Ageing population has adverse social and economic consequence, explain with example. Again देखिए एक एनालिसिस बेस्ड है, थोड़ी सी रिपोर्ट वगैरह का यहाँ पर हवाला दे देंगे, हो गया काम। फिर यहाँ पर देखिए 17 में there are considered demographic similarities between West European nation and Japan, दोनों के। अब जैसे यहाँ पर पॉपुलेशन पिरामिड को लेकर के सवाल है, पॉपुलेशन पिरामिड, तो यहाँ पर बर्थ रेट हो गया, डेथ रेट हो गया, माइग्रेशन हो गया, इन सब चीज़ों को लेकर के आना है। बाकी ऊपर बेसिक्स है। अब यहाँ पर माइग्रेशन को लेकर के सवाल है, ये प्योरली रिपोर्ट बेस्ड क्वेश्चन है, प्योर रिपोर्ट बेस्ड क्वेश्चन है, इस पर इंपॉर्टेंट पार्ट बनते भी हैं और ये एक्सपेक्टेड एरिया भी है जहां पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। तो हालांकि ये पिछले साल से ही एक्सपेक्ट किया जा रहा है, लेकिन इस बार तो मोस्ट प्रोबेबली आना चाहिए। देखिए 2023 का भी सवाल है इसी तरीके से कि human migration is a reflection of balance between push and pull factor, elaborate the reference the most recent diaspora, most recent diaspora. ये इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले जो होते थे वॉर के कारण से, युद्ध के कारण से होता था। अब क्या है, इकोनॉमी के कारण से होती है पलायन, ठीक है। जैसे, अ, साउथ अमेरिका की कंट्रीज में पलायन किया जा रहा है, लैटिन अमेरिका की कंट्री में पलायन होती है। इसके अलावा, अ, जो डंकी प्रोसेस के थ्रू इंडियंस जाते हैं ये भी हो गया, या इसके अलावा जो इन्वायरमेंट के कारण से हो रहा है, तुवालू आइलैंड, वनुआटू हो गया, इन लोगों के बारे में सुना होगा कि ये सब डूब रहे हैं तो कहीं ना कहीं तो जाके रहेंगे कि समुद्र में रहना शुरू कर देंगे। 2021 का सवाल है, development induced displacement pose serious challenge, mention its a consequence and solution. तो ये सब अगेन देखिए बेसिक से है। 2020 में देखिए इंडिया के कंटेक्स्ट में पूछा गया है, distinguish between mobility and migration, what are the causes and consequence of rural to urban migration. तो यहाँ पर क्या आपको थ्योरीज पता होनी चाहिए कि रेवेंस्टीन की थ्योरी है, ली की थ्योरी है, स्टॉफर की थ्योरी है, एटसेट्रा एटसेट्रा, और इन लोगों को लिंक करना है with some example, with some data, और अगर रिपोर्ट वगैरह मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा। इसके अलावा ये सब तो बेसिक्स है, मेरे ख्याल से एक बार गो थ्रू कर लेंगे तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा क्या चीज़ है। ओवर पॉपुलेशन, अंडर पॉपुलेशन और ऑप्टिमम पॉपुलेशन एक अगेन एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, और इसको आप लोग लिंक करेंगे communicable and non communicable diseases के साथ में, इसके साथ में लिंक करके सवाल बनने के चांसेस हैं। जैसे कहाँ गया, अच्छा पूछा ही नहीं है, हाँ तो मान के चलिए 2010 साल सवाल है ना, काफ़ी टाइम हो गया, इस पर क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। हालांकि इस पर तो स्ट्रेट फॉरवर्ड सी चीज़ है, लेकिन हाँ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। Population theory, world population problem, policy, social wellbeing and quality of life. इसमें जो social wellbeing and quality of life है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस पर भी ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है जहां से क्वेश्चन बनते हैं। अब जैसे मान लेते हैं 2023 का ही जो सवाल है, इस पर देखिए, has Malthusian theory been discredited in contemporary time, इसके प्रेजेंट कंटेक्स्ट के बारे में पूछा जा रहा है।
19 में पूछा गया है challenges for countries with the largest share of aged population. फिर इसी तरीके से एक और सवाल है, explain relationship between net reproductive rate and net replacement level of population. 18 में डीएम स्मिथ के बारे में क्वेश्चन पूछ दिया गया। अगेन देखिए एक नए ज्योग्राफर का नाम डाल करके फिर पूछ दिया गया है कि किस तरीके की क्या थ्योरी इनकी दी गई है, सोशल वेलबींग की थ्योरी दी दी गई है। फिर बाकी सब तो चीज़ें ठीक है, मतलब कंपेयर की गई है अलग अलग पार्ट की। तो ये एक ऐसा एरिया है जहां पर या तो प्रेजेंट रेलेवेंस को लेकर के सवाल बनेगा या कोई एक ज्योग्राफर का नाम देकर के, ज्योग्राफर का नाम देकर के पूछना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन बाकी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाएंगी। फिर सोशल कैपिटल को लेकर के I would say this is super important topic again, this is again super important topic for your next examination. अब यहाँ 17 में जैसे क्वेश्चन पूछा गया है कि कॉन्सेप्ट ऑफ सोशल कैपिटल, ठीक है, और तो 2010 में तो खैर काफ़ी पुराना है, इस पर फिर से एक सवाल आने के चांसेस जरूर हैं सोशल कैपिटल को लेकर के। और यहाँ पर जरा डीटीटी के साथ में आप लोग लिंक तैयार रखिएगा, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन के साथ में किस तरीके से लिंक बैठ रही है, ठीक है। बाकी सेटलमेंट को लेकर के रूरल सेटलमेंट के टाइप एंड पैटर्न है, जैसे 23 में पूछा गया है rural settlement are expression of basic relationship between human being and their physical and social environment. Analysis वाला पार्ट है, एनालिसिस का पार्ट है, ठीक है। थोड़े से यहाँ पर करंट वाली चीज़ें जरूर आएंगी, करंट वाली चीज़ें आएंगी तो इसको भी तैयार रखना है। बाकी इसके अलावा बेसिक सी चीज़ें रहेंगी कि type and pattern of rural settlement क्या है, ठीक है, environmental issues in rural settlement, ये भी हालांकि इस पर सवाल नहीं है लेकिन पूछा जा सकता है, एक एक्सपेक्टेड एरिया मैं कहूँगा कि दिस इज एक्सपेक्टेड एरिया, क्योंकि अब धीरे धीरे जो डेवलपमेंट है वो रूरल एरिया की तरफ जा रही है। फिर है अर्बन हायरार्की को लेकर के urban morphology, concept of primate city and rank size rule. अब इस पे जो सवाल बना है फिर वही चीज़ें हैं, ठीक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड या तो रहेगा या फिर जो है आपसे पूछ दिया जाएगा related with the present context को लेकर के। तो ये सब भी एक बार देख लीजिएगा, इसमें कुछ है नहीं। 18 में सवाल पूछ दिया गया मेगालोपोलिस एंड एक्सोपोलिस को लेकर के। फंक्शनल क्लासिफिकेशन ऑफ टाउन में यहाँ पर देखिए सीधे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे नेल्सन मेथड के बारे में पूछ दिया गया है, तो ऐसा ही क्वेश्चन एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं कि स्ट्रेट फॉरवर्ड सा ही किसी ज्योग्राफर का नाम दे करके उसकी क्लासिफिकेशन को पूछ दिया जाएगा। बट ये थोड़ा सा मुश्किल पार्ट है, इस पर ज़्यादा आना नहीं चाहिए, ठीक है, इस पर बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। स्फीयर ऑफ अर्बन इन्फ्लुएंस, ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, इस पर भी एनालिसिस वाला ही पार्ट आएगा, जैसे कि qualitative and quantitative method of delineation of urban influence. तो ये एक मैथमेटिकल अप्रोच को लेकर के सवाल बन सकते हैं। सेम वैसे ही रूरबन फ्रिंज को लेकर के भी है, 2023 में जैसे सवाल बना है एनालिसिस वाला कि explain the problem and prospect of urban expansion in the context of urban fringe in developed and developing nation, या फिर कुछ नाम दे दिया जाएगा मिश्रा। अब जैसे ये तो इंडियन कंटेक्स्ट की है, ये इंडियन कंटेक्स्ट की है, इंडियन geography में आएगा। डिलीनेशन ऑफ अर्बन फ्रिंज हो गया, रूरबन फ्रिंज हो गया, तो ये सब जो क्वेश्चन है वो बेसिक या तो रहेंगे या फिर कुछ एनालिटिकल पार्ट रहेगा या किसी एक केस स्टडी बेसिस पर रहेगा, या किसी एक केस स्टडी बेसिस पर रहेगा बस।
बाकी सैटेलाइट टाउन इस पर कुछ खास ऐसा बना नहीं है, तो मेरे ख्याल से अगर बना भी तो ज़्यादा कुछ खास नहीं रहेगा। रेलेवेंस पार्ट को लेकर के हो सकता है, रेलेवेंस पार्ट को लेकर के होगा, और वो जो रेलेवेंस रहेगी या तो टूरिज्म या मेडिकल टूरिज्म, एक पार्ट जो बन सकता है वो बन सकता है आयुष को लेकर के, आयुष, ठीक है, इसको लेकर के नया वीज़ा सिस्टम स्टार्ट किया गया है, तो there is a possibility that they may ask some question related with this satellite town. और बाकी ट्रेड फैसिलिटेशन अगर आप देखेंगे तो कुछ यहाँ पर वाइब्रेंट विलेजेस वगैरह बनाए गए हैं जो कि एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हब बनाए गए हैं, एक्सपोर्ट हब बनाए गए हैं, तो उस पर भी थोड़ा सा तैयार रखना है कि ये भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो सैटेलाइट टाउन होते हैं इनकी अपनी खुद की इंपॉर्टेंस होती है और मेनली इनकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पर ही सवाल ज़्यादा पकड़ने के चांसेस हैं। फिर अर्बनाइजेशन की जो प्रॉब्लम है और उसके जो रेमेडीज़ हैं, ये आएगा भी तो जनरल आएगा, आराम से आप लोग कर ले जाएंगे। सस्टेनेबल डेवलपमेंट ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनेगा ही बनेगा, इस पर सवाल बनेगा बनेगा, इंपॉर्टेंट पार्ट ये रहेगा। अब जैसे 21 में सवाल है, small number of mega cities are playing key role in organisation of global economy and culture. 19 में पूछ दिया गया what changes are current planning management and governance of human settlement are needed to face the changing environment including climate change, disaster vulnerabilities in the cities. तो ये सब जो रहेंगे ज़्यादा आपको देखने में टफ नहीं लगेगा, बट ये है कि, अ, इजीली हैंडल किया जा सकता है, इन्वायरमेंट वाला पार्ट रहेगा। इकोनॉमिक Geography के इसी तरीके से सवाल पूछे गए हैं, ये एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट इस साल बन सकता है, ठीक है, क्योंकि इकोनॉमी वाले चीज़ें अब ज़्यादा आई हैं तो चांसेस हैं कि वर्ल्ड डेवलपमेंट किस तरीके से हो रही है। तो पुरानी जो सवाल है वो तो नॉर्मल है कि रीजनल पैटर्न वगैरह को लेकर के है। रिसोर्सेज एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इसको लेकर के सवाल बन सकता है, स्पेशली जो पाइपलाइन वगैरह बनाई जा रही है या फिर जो ग्रुपिंग वगैरह बनाई जा रही है, ग्लोबल ग्रुपिंग बनाई जा रही है, या फिर जैसे नॉर्थ साउथ, अ, कनेक्टिविटी को लेकर के बात की गई है, तो इन सब चीज़ों को लेकर के सवाल बन सकते हैं। जैसे 2020 का सवाल है कि land degradation is a threat to productivity and sustainable resource management, Indian के कंटेक्स्ट में है हालांकि ये। Linkage between resource endowed region and resource utilising region determine the pattern of international trade हो गया। World is passing through a global resource dilemma हो गया। तो ये सब जो चीज़ें रहेंगी अगेन स्टेट ही रहेंगी। Energy crisis again super important, this is super important part, काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है, इस पर सवाल मान के चलिए बनेगा ही बनेगा और जो बनेगा वो इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे यहाँ रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के एक सवाल एक्सपेक्ट करिएगा जरूर, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी स्पेशली सोलर हो गया या फिर विंड हो गया, ठीक है, इस पर सवाल बनने के चांसेस ज़्यादा है। How is energy transition seen as instrument for achieving carbon zero carbon by 2050, ये देखिए वही पार्ट है रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के। बाकी एनर्जी क्राइसिस को लेकर के पार्ट पूछा गया है, और बाकी तो ऊपर में जो चीज़ें हैं वो मेरे ख्याल से रिपीट तो नहीं होनी चाहिए। जो रहेगा वो रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के ही सवाल मेन बनेगा, बाकी तो I don't think इस पर कुछ होना चाहिए। लिमिट टू ग्रोथ ये एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, ज़रूरी नहीं है कि डायरेक्ट क्वेश्चन आए, अगर आएगा तो एक एक्सप्लेनेटरी नेचर का आएगा। जैसे क्वेश्चन नंबर 6 है, ये 2023 का सवाल है।
Population resource use development nexus in the limit to growth model, ये बताना है। Why is this model being criticise intensively. तो यहाँ पर यही है कि इसके प्रेजेंट कंटेक्स्ट को लेकर के चीज़ें पूछी जा रही हैं कि आज की डेट में इसका क्या मेन कंटेक्स्ट है, क्या आइडिया है यहाँ पर। बाकी चीज़ें तो स्ट्रेट सी ही रहेंगी कि क्या मतलब थ्योरी क्या है, मेन थ्योरी के बारे में। एग्रीकल्चर टाइपोलॉजी को लेकर के है, जैसे इनोवेशन का डिफ्यूजन, वही हैगर स्ट्रैंड वाला कॉन्सेप्ट हो गया शुरू में जो पूछा गया है। अब इसके अलावा आपके पास में जैसे protected cultivation amid to healthier and a larger produce justify with example, ये जो एरिया है ये जैसे विटलसे की क्लासिफिकेशन हो गई, इस विटलसे के साथ साथ आपको यहाँ पर अपनी खुद की प्रोडक्टिविटी के वगैरह के बारे में भी बताना है। अब जैसे यहाँ पर आप प्रिसीजन एग्रीकल्चर के बारे में बात कर सकते हैं, या अभी जो सल्फर प्लस आया है उसके बारे में बात कर सकते हैं, या फिर जो, अ, मीथेन एमिशन है उसके बारे में यहाँ पर बात कर सकते हैं। तो ये जो आपको हेल्दियर और सस्टेनेबल वर्ड दिखाना है, ये सब आपको दिखाना होगा इन एग्जाम्पल एंड तरीकों के बेसिस पर। तो यहाँ पर भी वही है, मेथडोलॉजी, टेक्निक, ये सब चीज़ें यूज़ करनी है, ठीक है। बाकी तो स्ट्रेट रहेगा तो कि विटलसे की क्लासिफिकेशन के बारे में बताइए, उसके प्रेजेंट रेलेवेंस के बारे में बताइए, ये सब चीज़ें रहेंगी। एग्रीकल्चर इनपुट एंड प्रोडक्टिविटी, यहाँ पर जो रहेगा वो डेफिनेशन आपको एकदम थॉरोली तैयार होना चाहिए। डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि आखिर में क्या डिफरेंस है, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन देखिए फिर से रिपीटेड ही है कि bottom up and top down approaches के बारे में बताना है। मेरे ख्याल से यहाँ पर जो पूछेगा वो देखिए डेफिनेशन को लेके पूछेगा, तो डेफिनेशन तैयार रखना है। Food and nutrition problem purely report based question आएगा, रिपोर्ट पर क्या रिपोर्ट हो सकती है। अब जैसे 14 का है food productivity with purity of ecosystem is the need of the hour, ठीक है। अब कोई क्वेश्चन नहीं है तो एक क्वेश्चन इस पे एक्सपेक्ट जरूर कर सकते हैं, ये एक्सपेक्टेड लाइन का क्वेश्चन है। एफएओ की रिपोर्ट आई हुई है, उस एफएओ की रिपोर्ट पर हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि फूड स्केर्सिटी चल रही है, प्लस साथ में नाइजर का जो एरिया है यहाँ पर फूड इमरजेंसी आ रखी है, तो इस पर भी एक सवाल बनने के चांसेस जरूर हैं। फूड सिक्योरिटी हो गया, ये ऑल टाइम एवरग्रीन टॉपिक है, हमेशा इसके चांसेस होते हैं। जैसे इक्कीस में है कि role of accessibility and affordability in food security of developing countries, ठीक है, इंडिया की जो फूड सिक्योरिटी उसके बारे में बताना है। फिर है फेमाइन को लेकर के, फेमाइन पर भी देखिए अगेन क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नॉर्थ की फेमाइन और साउथ की फेमाइन में क्या रिलेशन है, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। 18 में जैसे है famine is a social phenomena rooted in institutional and political economic arrangement which determine access to food by different classes and strata. अब यही जो पार्ट है जिसमें आपको थोड़े से डेटा लिखने होते हैं, जहां पर थोड़ा सा रीजनल सिंथेसिस के बारे में आपको दिखाना है, प्लस साथ में यहाँ कुछ मॉडल्स वगैरह इंक्लूड करने हैं, ऐसे सवाल ही मेन पूछे जाएंगे। फिर है वर्ल्ड इंडस्ट्रीज, उनके प्रॉब्लम, उनकी, अ, पैटर्न को देखना है। तो यहाँ पर जैसे इंडिया के डायनामिज्म ऑफ इंडस्ट्रियल लोकेशन हो गया, या फिर 19 में पूछा गया है large scale global shift in manufacturing is the outcome of deindustrialisation in the developed world matched by industrialisation in the developing world. तो ये सब जो रहेगा वो ज़्यादा टफ नहीं रहेगा, बस लिंक करना आना चाहिए, लिंकेज के बारे में है जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे ही। Changing pattern of world trade, super important, this is super important. सवाल यहां से एक जरूर बनेगा, अब जैसे 2021 का सवाल है कि small number of mega cities are playing key role in organisation of global economy and culture. इसी तरीके से 16 का सवाल है linkage between resource endowed region, resource utilised in region determine the pattern of international trade. तो इसी तरीके के लाइन पर सवाल बनने के चांसेस जरूर हैं। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को जरा ध्यान से देख लेना है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के जो रिसोर्सेज है, इन रिसोर्सेज को हमें देखना है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं इस बार जो क्रिटिकल मिनरल्स होते हैं, इन क्रिटिकल मिनरल्स को लेकर के शायद एक सवाल बने, काफ़ी न्यूज़ में थे, इस वजह से बन सकता है। और चेंजिंग पैटर्न तो है ही। और रिन्यूएबल एनर्जी के लिए ये जो क्रिटिकल मिनरल्स होते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होते हैं, तो इस वजह से there may be a chance कि इस पर सवाल बने। बाकी रीजनल सिंथेसिस आएगी तो रीजन के कॉन्सेप्ट के बारे में बताना है, तो ये मेरे ख्याल से इस पर सवाल नहीं बनेगा क्योंकि स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, इसमें कुछ दिमाग लगाने वाली बात नहीं होती है। टाइप ऑफ रीजन मेथड है तो इस पर सवाल बना है, जैसे 2023 का ही सवाल है, describe the concept of regional planning and explain the environmental and economic factor, straight है। Suggest criteria, indicator and technique for delimitation of formal region, तो ये जो रहेगा वो ज़्यादा इधर उधर नहीं करेगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड ही रहेगा। Growth pole and growth centres, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस पर सवाल मतलब रिपीट होने के चांसेस हैं। जैसे एक तेईस में सवाल पूछा गया है कि discuss the different type of polarisation induced spatial inequality and imbalance of associated with the growth pole. फिर है growth is not uniform in different places, critically examine this statement in the context of growth pole theory. तो ये सब चीज़ें रहेंगी, ठीक है, ज़्यादा कुछ है नहीं। रीजनल इंबैलेंस को लेकर के सवाल है, यहाँ पर देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेकर के सवाल बनेगा और डिफ्यूजन को लेकर के सवाल बनेगा। Diffusion part is very very important. जैसे देखिए यहीं पर पूछा गया है 21 में, explain the process of contagion and hierarchical diffusion in addressing regional imbalance. तो ये जो रीजनल इंबैलेंस वाला पार्ट है ये अलग-अलग तरीके से, जैसे रिसोर्स को लेकर के हो सकता है, डेवलपमेंट को लेकर के हो सकता है, पॉलिसीज को लेकर के हो सकता है, तो इस वजह से इस पर एक सवाल बनने के चांसेस जरूर हो सकते हैं। और ये कंटेम्प्रेरी नेचर ही है, ये करंट अफेयर्स है, कंटेम्प्रेरी नेचर है, तो इस वजह से इस पर सवाल बनने के चांसेस हैं। Regional development and strategy again एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनेगा आपके लिए। जैसे where economic growth is sustained over long time period, it incident work towards a progressive integration of space economy. ऊपर में जैसे हम लोगों ने डिफ्यूजन के बारे में बात किया, हम लोगों ने बात किया कंटेम्प्रेरी नेचर, सेम वही चीज़ें यहाँ पर रिपीट हो रही हैं, वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी लेकर के आ रही हैं। जैसे स्मॉल टाउन जो होता है रीजनल डेवलपमेंट प्रोसेस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उसको एग्जामिन करना है। इसके अलावा इन्वायरमेंटल इश्यूज तो हमेशा रहेंगे ही, जैसे environmental issues are not adequately addressed in regional planning. Eco sensitive zone को लेकर के जरा पढ़ लीजिएगा, और जो एक्स, अ, मतलब वो होता है, क्या बोलते हैं उसको, अ, ओशन के इलाके में जो हमारे पास में रहते हैं, अ, इको सेंसिटिव जोन ही मेनली होते हैं, तो इनको लेकर के भी हमारे पास में जो जो एरियाज हैं, मतलब जोनिंग जो करके रखी गई है, उस पर सवाल बनने के चांसेस बन सकते हैं।
प्लानिंग फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की प्लानिंग कैसे करनी है, how can sustainable land management harmonise the complementary goals of environmental, economic and social opportunity discuss. फिर है जियोपॉलिटिक्स को लेकर के, मतलब ठीक है, इस पर कुछ है नहीं, यही वाला जो सवाल है एक नया सवाल है और बिल्कुल एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जहां पर सवाल बनने के चांसेस जरूर हैं। ये इसमें कुछ पढ़ने का नहीं रहेगा, जो आप सारी चीज़ें पढ़ रखे होंगे उसी का यहाँ पर एक इंटीग्रेशन हमें देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको दिमाग ही लगाना है, आपकी एनालिसिस जितनी अच्छी रहेगी उतना बढ़िया आप आराम से इस तरीके के सवाल को हल कर सकेंगे। तो ये हम लोगों ने पूरा डिस्कस कर लिया हमारा जो पेपर वन का फिजिकल और Human Geography का पार्ट है। तो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एरियाज हैं, किस तरीके से किस टॉपिक को हमें पढ़ना है, किस टॉपिक में हमें कितना टाइम देना है, इन सारी चीज़ों के बारे में देख लिया गया है। तो फिर, अ, बाकी जो डाउट वगैरह रहेगा उसके लिए आप, अ, चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। You can use this number for WhatsApp and call, you can use this email, website and Telegram. Telegram में जाकर के आप इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट रहेगा Test Series से रिलेटेड, इन्वॉल्वमेंट से रिलेटेड या फिर मेंबरशिप से related, then you can call और WhatsApp on this given number.